Hello everyone, welcome back to Remarkable Studies. आप सभी लोग जानते हैं कि Panjab UNIVERSITY CHANDIGARH के कल से यानी कि सेवनटीन्थ ऑफ September से ऑनलाइन एग्ज़ाम जो है वो स्टार्ट होने जा रहे हैं। लेकिन अभी भी स्टूडेंट्स को ये चीज़ की कन्फ्यूजन थी कि 50% पेपर अटैम्प्ट करने का क्या मतलब है, उन्होंने कितने क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं। तो आज यूनिवर्सिटी ने उनकी ये डाउट को क्लियर कर दिया है। यहाँ पे स्पेसिफाई किया है यूनिवर्सिटी ने कि आपने कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं। तो अगर यहाँ पे ये टेबल बनाया हुआ है, इसको आप ध्यान से देख लो। अगर आपको पेपर में 11 क्वेश्चंस आते हैं, क्वेश्चन पेपर में आपने चेक करना है कि अगर वहाँ पे 11 क्वेश्चंस हैं तो आपने सिर्फ और सिर्फ 5 अटेम्प्ट करने हैं। अगर 10 क्वेश्चंस हैं आपने 5 अटेम्प्ट करने हैं। 9 क्वेश्चंस आपको टोटल दिए होते हैं तो 4 अटेम्प्ट करने हैं। 8 गिवन है क्वेश्चंस तो 4 क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करोगे। अगर 7 क्वेश्चंस इन टोटल गिवन है आपके पेपर में तो सिर्फ और सिर्फ आप 3 अटेम्प्ट करोगे। अगर 6 क्वेश्चंस गिवन है तो आप 3 अटेम्प्ट करोगे और अगर 5 गिवन है तो आप सिर्फ और सिर्फ 2 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करोगे। तो यहाँ पे ये डाउट उन्होंने क्लियर कर दिया है आज ही आपका, क्योंकि कल आपका एग्ज़ाम है और एग्ज़ाम के लिए आपको 2 घंटे मिलेंगे। क्या इंस्ट्रक्शंस हैं वो डिटेल में वीडियोस चैनल पे अवेलेबल हैं, आप जाके चेक कर सकते हो। क्वेश्चंस के रिगार्डिंग बच्चों को काफ़ी ज़्यादा डाउट था, तो आपने टोटल नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस देखने हैं कि आपके क्वेश्चन पेपर में कितने हैं और उसके अकॉर्डिंग आपने अपने जो, अ, क्वेश्चंस हैं वो अटेम्प्ट करने हैं। आई होप कि स्टूडेंट्स का अब ये डाउट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, क्योंकि क्लियर कट इन्फॉर्मेशन है कि अगर आपके पेपर में टोटल 11 क्वेश्चंस हैं तो आपने सिर्फ और सिर्फ कोई 5 ओपन चॉइस होगी, कोई भी 5 क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर सकते हो। ठीक है, चलिए अब all the best for your examination. कल से आपके पेपर स्टार्ट हैं तो बिल्कुल अच्छे तरीके से अपने एग्ज़ाम देना, डोंट पैनिक। अगर कोई डाउट है अभी भी आपके माइंड में तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। चलिए, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। Thank you.